कर्म से सफलता की प्राप्ति, कर्म से सफलता की प्राप्ति, खर्च से करे कर्तव्य पूर्ति। सच में सामर्थ्यवान बनना हो तो अकेले लड़ना सीखे। गुरु महाराज की जल तत्व की अत्यंत संवेदनशील राशि के रूप में मीन राशि की विशेष पहचान है। संवेदनशीलता महत्वपूर्ण होती है, होनी भी चाहिए, लेकिन साथ में सामर्थ्य भी होना चाहिए। इस बात को ध्यान में लीजिए। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम मार्च 2023 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मीन राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताती हूँ, इसीलिए वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। मीन राशि के स्वामी गुरु महाराज आपके राशि में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि वहाँ उन्होंने हंस राजयोग का निर्माण किया है, जो पंच महापुरुष योगों में से एक अत्यंत महत्वपूर्ण राजयोग माना जाता है। इतना ही नहीं, शुक्रदेव द्वारा आपके राशि में मालव्य राजयोग का निर्माण हुआ है। राशि में जब पंच महापुरुष योगों में से दो राजयोग निर्माण होते हैं तो वह व्यक्तित्व को समृद्ध संपन्न करने वाली बात होती है। राशि में विराजमान गुरु महाराज की दृष्टि आपके पंचम, सप्तम और नवम स्थान पर है। कुल मिलाकर आपके राशि स्वामी गुरु महाराज आपकी आधी कुंडली अर्थात कुल पांच स्थानों को समृद्ध कर रहे हैं। शुक्रदेव भी इन दो स्थानों को समृद्ध कर रहे हैं, जिस कारण व्यक्तित्व के साथ आपकी अधिक से अधिक कुंडली समृद्ध होते दिखाई दे रही है, जिस कारण इस काल में आपको अत्यंत शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इसीलिए आपने इस काल का सदुपयोग करना चाहिए। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए धनेश मंगलदेव होते हैं। वे वृषभ राशि अर्थात आपके तृतीय स्थान में विराजमान है, अर्थात धनेश धन के धन स्थान में विराजमान है। साथ ही आपके धन स्थान में राहु और हर्षल यह दो ग्रह विराजमान है। परिणाम स्वरूप कई बार हाथ में हुए पैसे निकल जाना जैसे प्रकार हो सकता है। इसीलिए उचित परिश्रम करें, उससे उचित अर्थ प्राप्ति भी होगी। लेकिन इस महीने उचित एवं सोच समझकर निर्णय लेकर परिश्रम करें, यह सलाह आपको दी जाती है।
क्योंकि धन हानि होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता। परिवार में अकारण ही विवाद होने की संभावना रहेगी। विशेष रूप से महीने के दूसरे पखवाड़े में यह स्थिति निर्माण हो सकती है, जिस कारण आपकी उग्र वाणी भी हो सकती है। इसीलिए अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, यह सलाह दी जाती है। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए परिश्रम के कारक शुक्रदेव होते हैं। वे आपके राशि में विराजमान हैं। विशेष बात है कि वे उच्च अवस्था में हैं, जिस कारण इस समय काल में मीन जातक बड़ा परिश्रम करेंगे। योजना बनाकर उस अनुसार परिश्रम करेंगे, उसमें भी सफल होंगे। संक्षेप में यह महीना आपके लिए बड़े परिश्रम का रहेगा, उसका सदुपयोग कीजिए। वास्तु वाहन भूमि सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए कई शुभ योग निर्माण हुए हैं। इस महीने का प्रथम पखवाड़ा वास्तु वाहन की दृष्टि से शुभ योग का है। इसीलिए जो जातक नई वास्तु या वाहन लेने के विचार में हैं, उन्होंने इस काल का सदुपयोग करना चाहिए। तो दूसरे पखवाड़े में माता जी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक रहेगा, इसलिए थोड़ा जागरूक रहे, यह सलाह दी जाती है। शिक्षा, संतति, प्रणय, प्रेम विवाह, आयोजित विवाह की दृष्टि से विचार करें तो शिक्षा में मीन जातकों को बड़ी सफलता प्राप्त होने वाली है। विशेष रूप से फार्मेसी क्षेत्र में विद्यार्थियों के लिए शुभ अवसर निर्माण होंगे। साथ ही मैनेजमेंट, अकाउंट शाखाओं के विद्यार्थियों का सामान्य सफलता प्राप्त होगी। मैकेनिकल क्षेत्र में विद्यार्थियों के लिए भी यह काल विशेष लाभकारी रहेगा, इसीलिए आपने इस काल का सदुपयोग करना चाहिए, क्योंकि शिक्षा में या अध्ययन में जो उन्नति होती है वह दीर्घकालीन लाभ प्रदान करती है। इस बात को आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। उपवर मीन जातक के लिए विवाह के शुभ योग निर्माण होंगे। प्रेम विवाह या आयोजित विवाह, ऐसे दोनों प्रकार के विवाह निश्चित होते हुए दिखाई दे रहे हैं। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से यह काल अत्यंत शुभ है, उसका उपयोग कीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो इस महीने स्वास्थ्य की कुछ समस्या निर्माण हो सकती है। वास्तव में वह अल्पकाल के लिए रहेगी, फिर भी स्वास्थ्य का ध्यान रखना मीन जातकों के लिए आवश्यक रहेगा। विशेष रूप से महीने के प्रथम पखवाड़े में आप स्वास्थ्य का मुख्य रूप से ध्यान रखें, यह सलाह आपको दी जाती है। इस महीने यदि आपकी प्रतियोगिता परीक्षा हो तो उसमें आपके लिए सफलता के अवसर बढ़ेंगे।
शत्रु स्वयं पीछे हट जाएंगे। कोर्ट कचहरी में किसी केस पर आपका कामकाज शुरू हो तो आपका पक्ष उचित हो तो उस पर भी आपको सफलता मिलने की संभावना अधिक है। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से यह काल आपके लिए अत्यंत शुभ है, पूरा लाभ उठाइए। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों को इस महीने सम्मिश्र परिणाम प्राप्त होते हैं। अर्थात नौकरी करने वाले मीन जातकों के लिए महीने का प्रथम पखवाड़ा तो व्यावसायिक जातकों के लिए दूसरा पखवाड़ा सफलता का, लाभ का रहेगा। नौकरी करने वाले जातकों को प्रथम पखवाड़े में सफलता मिलेगी और दूसरे पखवाड़े में संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। साथ ही व्यावसायिक जातकों को प्रथम पखवाड़े में संघर्ष का सामना करना पड़ेगा और दूसरे पखवाड़े में सफलता मिलेगी। ऐसी यह अंतर्विरोध की ग्रह स्थिति आपके लिए निर्माण हुई है। विदेश में स्थित मीन जातकों की दृष्टि से विचार करें तो अपने देश वापस जाना चाहिए, ऐसी इच्छा आपके मन में निर्माण होगी। उस दृष्टि से वे योजना भी बनाएंगे। कुछ दिन यात्रा कर भारत में वापस आने की मानसिक स्थिति बनेगी, वह उनके लिए लाभकारी भी रहेगी, क्योंकि अपने देश में वापस आना, अपने लोगों को मिलना अत्यंत सुखकारी एवं आनंददायक बात होती है। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए यह महीना कई शुभ संकेतों से भरा है। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो भाग्येश की भाग्य स्थान पर दृष्टि होना, राशि में हंस राजयोग, मालव्य राजयोग का निर्माण होना, इससे बड़े दूसरे शुभ संकेत हो नहीं सकते। शनि महाराज की साढ़े साती का प्रथम चरण आपके लिए भले ही शुरू हो गया हो, लेकिन उससे आपको अधिक परेशानी नहीं होगी। इसीलिए इस काल में आप जिम्मेदारियों को पूरा करें, परिश्रम करते रहे, यह सलाह आपको दी जाती है। साढ़े साती से हर किसी को परेशानी नहीं होती, उसमें मीन जातकों के लिए प्रथम चरण अधिक परेशानी का नहीं होता है, इसीलिए उसकी अधिक चिंता न करते हुए उन्नति की ओर मार्गक्रमण करते रहे, वही आपके लिए उचित रहेगा, क्योंकि अन्य ग्रह स्थिति आपके लिए शुभदायी है। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए कर्म अधिपति गुरु महाराज होते हैं, जो आपकी राशि स्वामी है और राशि में विराजमान है। महत्वपूर्ण बात है कि उनके द्वारा वहाँ हंस राजयोग का निर्माण हुआ है, जो पंच महापुरुष योगों में से एक अत्यंत महत्वपूर्ण राजयोग माना जाता है, जिस कारण आप इस काल में अच्छा एवं उचित कर्म करेंगे। कर्म की दिशा उचित हो तो मनुष्य सफलता की ओर मार्गक्रमण करता है, जिस कारण स्वाभाविक रूप से आप कर्म से सफलता की ओर मार्गक्रमण करने वाले हैं, उससे आपको उचित लाभ प्राप्त होगा।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए लाभेश शनिदेव होते हैं, जो आपके व्यय स्थान में विराजमान है। शनिदेव जब जब आपकी मूल कुंडली के चंद्रमा की ओर जाते हैं, तब तब वे आपको जिम्मेदारियां सिखाते हैं। आपको निश्चित लाभ प्राप्त होगा। प्राप्त हुए लाभ से आप अपनी जिम्मेदारियों को पूर्ण करें, परिवार के लिए, समाज के लिए उचित कर्म करें, उचित खर्च करें। यह सलाह आपको आपका लाभ स्थान दे रहा है। इस बात को आपने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। व्यय, खर्च, यात्रा की दृष्टि से विचार करें तो यह महीना मीन जातकों के लिए कई अर्थों से खर्च का, धन हानि का दिखाई दे रहा है। अप्रत्याशित खर्च सामने आएंगे, उन्हें आपको पूर्ण करना है। अपनी सभी जिम्मेदारियों को पूर्ण करना है। कई यात्रा भी आप करने वाले हो। यात्रा में धन हानि होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता, लेकिन फिर भी आपको लगातार यात्रा करनी पड़ सकती है। इस बात को ध्यान में लेते हुए आप सावधान जागरूक रहे, यह सलाह आपको दी जाती है। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी नहीं हो सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकते। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से मीन जातकों के लिए पाँच, पंद्रह और तेईस यह दिन सुखदायक तथा शुभ रहेंगे। साथ ही एक, बारह, इक्कीस यह दिन अशुभ एवं तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयाँ, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे, तो यह मानसिकता पहले से ही बना ले और आगे बढ़े। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता वृद्धिगत करने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार मार्च महीने के उपायों का विचार करें तो प्रभु राम जी के कुछ सरल मंत्र है। आपके राशि के अनुसार मैं दो मंत्र देती हूँ। हर मंत्र का जाप आपको प्रतिदिन सुबह तीन-तीन बार करना है। उस अनुसार मीन राशि के जातकों के लिए पहला मंत्र ओम रामाय हुम फट स्वाहा और दूसरा मंत्र श्री राम जय राम जय जय राम, यह दो मंत्र सूचित किए जा रहे हैं। इन मंत्रों का जाप प्रतिदिन करें, शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा, यह समझाने के लिए हमने बारह वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो जय ज्योतिष लिखना ना भूले। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।